जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं बुरका वाली प्रवीण बानो, कुछ कट्टरपंथी, बाबा तरसेम सिंह के कातिल और 36 gold smuggler. इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इनकी करतूत। पहली खबर में बात बुरखे वाली प्रवीण बानो की। दरअसल उत्तर प्रदेश के अयोध्या में पुलिस ने नशे का कारोबार करने के आरोप में एक Muslim महिला को गिरफ्तार किया है। आरोपित महिला का नाम प्रवीण बानो है, जो बुर्का पहनकर स्मैक बेचती थी। पुलिस ने प्रवीण बानो के पास से 75 ग्राम स्मैक बरामद किया है। रविवार यानी कि 7 अप्रैल 2024 को प्रवीण बानो की गिरफ्तारी धर्मनगरी अयोध्या के क्षेत्र में आने वाले उस मार्ग से हुई है, जहां लाखों श्रद्धालु एक साथ हर साल परिक्रमा करते हैं। ये स्थान राम जन्मभूमि मंदिर से महज 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। ये मामला अयोध्या जिले के नगर कोतवाली क्षेत्र का है। यहां तैनात सब इंस्पेक्टर संतोष कुमार ने इस कार्रवाई की एफआईआर दर्ज कराई है। अपनी एफआईआर में उन्होंने बताया है कि रविवार को वो पठान टोला नाम के मोहल्ले के पास दो महिला कांस्टेबल अनीता और निकेता के साथ गश्त कर रहे थे। इसी दौरान एक विश्वसनीय मुखबिर ने उन्हें पठान टोलिया मोड़ के पास एक महिला द्वारा स्मैक बेचने की सूचना दी। मुखबिर ने यह भी बताया कि महिला बुरखे यानी कि नकाब में खड़ी है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस टीम बताई जगह की तरफ बढ़ गई। एफआईआर में आगे बताया गया है कि सूचना सही पाई गई। बुरखे पहने एक महिला अयोध्या के परिक्रमा मार्ग पर खड़ी दिखी, जो पुलिस को देखकर भागने लगी। महिला सिपाहियों ने दौड़कर उसे पकड़ लिया। पूछताछ करने पर बुरखे वाली महिला ने अपना परिचय प्रवीण बानो के तौर पर दिया। तलाशी के दौरान लगभग 80 वर्षीय प्रवीण के पास से पर्स मिला। पर्स में 8,900 रुपए कैश के अलावा 75 ग्राम स्मैक भी बरामद हुआ। स्मैक को कई पुड़िया बनाकर रखा गया था। हालांकि पुलिस की पूछताछ में प्रवीण बानो ने अपना गुनाह कबूल कर लिया।
अगली खबर में बात उन जिहादियों की जिन्होंने विकास सैनी नाम के युवक को खौलते तेल से नहला दिया। दरअसल उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले में एक हिंदू युवक पर जान से मार डालने की नीयत से खौलता तेल डालने का मामला सामने आया है। पीड़ित का नाम विकास सैनी है, जिसे गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। वहीं इस हमले में विकास को बचाने के चक्कर में सुभाष नाम का एक युवक उबलते तेल की चपेट में आ गया। पुलिस ने इस मामले में अबू नसर, शौकीन और अजैब के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया है। बता दें कि घटना रविवार यानी कि 7 मार्च 2024 की है। दरअसल रविवार की सुबह लगभग सात बज के तीस मिनट पे विकास सैनी अपने रिश्तेदार से तेरह हजार आठ सौ रुपए लेकर गुलावटी की सब्जी मंडी पहुंचा। वहीं अबू नजर ने उनके भाई अजैब और अपने चाचा जान शौकीन के साथ मिलकर विकास को घेर लिया और पिटाई करने लगे। इन सभी ने विकास को गंदी गंदी गालियां दी और उसकी जेब में पड़ा पैसा छीनने लगे। विकास ने इस हरकत का विरोध किया तो तीनों ने मिलकर उसे उठाकर जमीन पर पटक दिया। जहां विकास की पिटाई हो रही थी, वहीं एक ठेले पर खौलते तेल में पूड़ियां तली जा रही थी। शिकायतकर्ता के मुताबिक तीनों आरोपितों ने विकास को जान से मार डालने का फैसला किया और उसकी छाती पर खौलते तेल से भरा कढ़ाई उड़ेल दिया। विकास को बचाने के लिए वहां मौजूद सुभाष नाम का युवक आगे बढ़ा तो वो भी खौलते तेल की चपेट में आ गया। इसके बाद अबू नजर, अवैस और शौकीन वहां से भाग निकले। घायल होकर बुरी तरह से छटपटाते विकास सैनी और सुभाष को कुछ स्थानीय लोगों ने अस्पताल पहुंचाया, जहां उनका इलाज चल रहा है। जले हुए विकास की वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। वहीं ये भी सामने आया है कि आरोपी पहले भी एक दलित युवक को बेरहमी से पीट चुका है। हालांकि बताया गया कि तब स्थानीय थाना पुलिस ने मात्र धारा 151 के तहत कार्रवाई की थी। पीड़ित परिवार का कहना है कि अगर पुलिस ऋतिक के ही मामले में कड़े कदम उठा लेती तो शायद आज हमलावरों की हिम्मत विकास को ऐसे जलाने की ना होती। फिलहाल अभी तक किसी भी हमलावर की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। अगली खबर में बात बाबा तरसेम के कातिलों की। दरअसल उत्तराखंड के NANAKMATTA गुरुद्वारे के कार सेवा प्रमुख बाबा तरसेम सिंह की हत्या का आरोपित Amarjeet Singh एक Encounter में मारा गया है। आपको बता दें कि बाबा तरसेम की हत्या के आरोपित Amarjeet Singh को उत्तराखंड पुलिस की स्पेशल टास्क फोर्स ने हरिद्वार में मार गिराया। हत्या में शामिल दूसरा आरोपी अभी भी फरार है। दरअसल इन दोनों ने मिलकर उधम सिंह नगर के NANAKMATA में प्रसिद्ध गुरुद्वारे के अंदर घुसकर बाबा तरसेम की गोली मारकर हत्या कर दी थी। बाबा तरसेम सिंह की हत्या करने वाले Amarjeet Singh के साथ उत्तराखंड स्पेशल टास्क फोर्स और हरिद्वार पुलिस का ये Encounter हरिद्वार के भगवानपुर इलाके में हुआ। पुलिस ने बताया कि वो आरोपितों की तलाशी के लिए इमली खेड़ा मार्ग पर चेकिंग अभियान चला रहे थे। इसी दौरान बाइक पर दो लोग आए और पुलिस को देखकर क्लियर की तरफ भागने लगे। पुलिस ने जब उनका पीछा किया तो उन्होंने फायरिंग झोंक दी। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में इनमें से एक घायल हो गया, जबकि दूसरा भागने में सफल रहा। पुलिस घायल अपराधी को अस्पताल ले गई, लेकिन उसे मृत घोषित कर दिया गया। बता दें कि 28 मार्च 2024 को NANAKMATTA गुरुद्वारे के भीतर घुसकर बाइक सवारों ने डेरा प्रमुख बाबा तरसेम सिंह को मार दिया। ये हत्यारे बाइक पर आए और गुरुद्वारे के बाहर बैठे बाबा तरसेम सिंह को कई गोलियां मारकर भाग गए। एक तरफ जहां बाबा तरसेम सिंह की हत्या के मामले में काफी तुल पकड़ा था, वहीं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी NANAKMATTA पहुंचकर इस मामले में शोक व्यक्त किया था और बाबा तरसेम सिंह को श्रद्धांजलि भी अर्पित की थी। आखिरी खबर में बात 36 गोल्ड स्मगलरों की। दरअसल Lucknow Airport से 36 सोना तस्करों के भागने का मामला सुर्खियों में है। इस बीच घटना का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है, जिसमें एयरपोर्ट गेट से तस्कर भागते नजर आ रहे हैं। हैरत की बात यह है कि गेट पर तैनात सुरक्षा कर्मियों ने इनको रोकने की पुरजोर कोशिश नहीं की। फुटेज में कथित रूप से तस्कर अपने एक बीमार साथी को लेकर भागते दिखे। मालूम हो कि बीते मंगलवार को भागे तस्कर के खिलाफ कस्टम अफसर ने मुकदमा दर्ज करवाया है। इन तस्करों के पेट में सोना छिपा होने की जानकारी थी। एफआईआर के मुताबिक तस्करों ने एयरपोर्ट कर्मियों से धक्का मुक्की भी की। हालांकि भाग रहे तस्कर फुटेज में धक्का मुक्की करते नहीं दिखे। एक सुरक्षाकर्मी उन्हें रोकने की नाकाम कोशिश करते भी दिखा। दरअसल Lucknow Airport पर कस्टम की गिरफ्तारी से सोना तस्करी में शामिल 36 लोग फरार हो गए। डीआरआई यानी कि डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस से मिली सूचना के आधार पर शारजाह से आई फ्लाइट में सवार 36 यात्रियों को रोका गया था। इसके बाद कस्टम ने सभी संदिग्धों को पूछताछ के लिए कस्टडी में ले लिया। डीआरआई से मिले इनपुट के अनुसार शारजाह से लखनऊ पहुंचे यात्रियों के पास भारी मात्रा में सिगरेट और कैश के साथ पेट में सोना छुपाए जाने की सूचना थी। ऐसी जानकारी थी कि सभी 36 लोगों ने पेट में लगभग 2 किलो सोना छुपाया हुआ है। इसी सूचना के आधार पर 2 दिन तक कस्टम की टीम सभी 36 लोगों से पूछताछ करती रही। संदिग्धों से पूछताछ चल ही रही थी। अभी सोना बरामद नहीं हुआ था। इसी बीच सभी संदिग्ध अचानक संदेहास्पद तरीके से फरार हो गए। बताया जा रहा है कि कस्टडी में लिए गए एक यात्री की तबीयत बिगड़ने के नाम पर सभी 36 आरोपी चकमा देकर भाग निकले। हालांकि एयरपोर्ट पर तस्करी के आरोपितों द्वारा सीआईएसएफ के जवानों को चकमा देकर भागने की कहानी अफसरों के गले नहीं उतर रही है, जिसके चलते कस्टम टीम के आठ अफसरों को हटाते हुए जांच शुरू कर दी गई है। वहीं एयरपोर्ट अथॉरिटी ने भी जांच बैठाई है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में बुरखा वाली प्रवीण बानो, कुछ कट्टरपंथी, बाबा तरसेम सिंह के कातिल और 36 gold smuggler फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।